Hi eleventh, welcome to Easy Way Commerce Classes. मैं हूं तबिता और गाइस आज के इस वीडियो में हम अपने Arithmetic Mean चैप्टर का एक टॉपिक करने वाले हैं जिसका नाम है Combined Mean, जो कि बहुत ही ज़्यादा सिंपल टॉपिक है, ज़्यादा मुश्किल नहीं है, सिर्फ एक इसका फॉर्मूला है जो कि बहुत ईजी सा है याद करना। क्या है फॉर्मूला गाइस? सबसे पहले तो मैं ये बताती हूँ, Combined Mean में हमें दो सीरीज़ का मिलाकर मीन निकालना होता है। तो दो सीरीज़ का अगर हमें मीन गिवन है, सपोज एक सीरीज़ एक्स का हमें Mean 1, सीरीज 2 का मीन गिवन हो और इसके नंबर ऑफ आइटम्स यानी कि एन वन और एन टू, तो हमें इसका मीन निकालना होता है। तो बहुत आसान है, ये हम लिखते हैं Mean 1 2 यानी कि दो सीरीज का is equals to N one mean one plus number of items यानी कि N two mean two divided by number of items 1 series plus 2 series. तो ये बहुत सिंपल सा फॉर्मूला रहता है गाइस। ये जो होता है ना N one plus mean one, इसका मतलब क्या होता है, आप नॉर्मली जब मीन निकालते हो तो क्या होता है, summation x divided by N. तो ये एक्चुअल में समेशन एक्स होता है, क्योंकि समेशन एक्स अगर हमें गिवन ना हो तो हम कैसे निकालेंगे, मीन को एन से डिवाइड करके समेशन एक्स आता है, राइट। तो यहाँ पे एक्चुअल में ये समेशन गिवन होता है हमारी सीरीज का, क्योंकि मीन का एक सिंपल सा फॉर्मूला होता है summation x divided by N. तो हमें समेशन एक्स पता नहीं होता, तो हमें ये एक फॉर्मूला दे दिया गया कि इससे आप समेशन एक्स आसानी से निकाल सकते हो। कैसे? अगर आप ये फॉर्मूला लगाओगे तो समेशन एक्स कैसे निकल सकता है, मीन को ये इधर जाके मल्टीप्लाई हो जाता है तो मीन नंबर ऑफ यूनिट्स, ठीक है। अब यहाँ पे वही चीज़ गिवन है, पहली सीरीज का एन वन गिवन है, mean one plus N two mean two divided by N one plus N two यानी कि नंबर ऑफ आइटम्स। अब एक क्वेश्चन देखते हैं गाइस कि क्वेश्चन किस तरीके का आता है। जैसे सेक्शन ए के हमें मीन मार्क्स गिवन है, ठीक है, तो इसको साथ के साथ करते हैं। हमें मीन निकालना है 1 2 यानी कि दो सीरीज का, ठीक है। अब सेक्शन ए के मीन मार्क्स कितने गिवन है, 40। इसे हमें मल्टीप्लाई करना है किसके साथ, number of student section A के कितने हैं, 60। यही हो गया N one into mean one plus section B के गाइस मीन मार्क्स गिवन है 35 और नंबर ऑफ आइटम्स है 40, तो हमें 35 को मल्टीप्लाई करना है 40 से। अब ये पूरी टर्म किससे डिवाइड होगी, N one plus N two, बोले तो 60 प्लस 40, ठीक है। अब बस हमें इसे सॉल्व करना है, तो ये हो जाएगा 2400, ये हो जाएगा आपका, आ, 140 क्योंकि 35 मल्टीप्लाई बाय 2 जो होता है वो 1 कितना होता है, 70 होता है, 70 इंटू टू फोर्टीन हंड्रेड, ये हो गया 100। अब ये कितना आया हमारा 3800 डिवाइडेड बाय 100। अगर इसको कट करें तो हमारा Combined Mean कितना आ गया, 38 आ गया, जो कि बहुत इजी था निकालना। अब गाइस जो चीज़ सीखनी है, मतलब इतना तो आसान क्वेश्चन आएगा नहीं, अब जो चीज़ सीखनी है वो क्या सीखनी है कि कई क्वेश्चंस में आपको मिसिंग फ्रिक्वेंसी, फ्रिक्वेंसी नहीं मिसिंग आइटम होगी, कोई भी आइटम इन चारों में से मिसिंग होगी और आपको मीन गिवन होगा, Combined Mean.
तो आपको कुछ नहीं करना, सिंपल इस सीरीज में पुट करना है। अगर लेट करो, सब सपोज करो कि यहाँ पे हमें नंबर ऑफ स्टूडेंट्स यहाँ पे नहीं पता होते, एक्स गिवन होता तो हम क्या करते, यहाँ पे 40 की जगह एक्स ले लेते और यहाँ पे 35x आ जाता। और लेकिन उस केस में हमें मीन Combined Mean ज़रूर गिवन होगा, यानी कि यहाँ की 38 वैल्यू, ठीक है। तो हमें इसे सॉल्व करके क्या करना होगा, इस x की वैल्यू निकालनी होगी। तो x की वैल्यू अगर आपको एक इक्वेशन ऐसे बनी हुई मिल जाए तो क्या आप x की वैल्यू नहीं निकाल सकते? बहुत आसानी से निकाल सकते हो। ये 38 यहाँ जाके क्या हो जाएगा, मल्टीप्लाई, तो यहाँ पे हो जाएगा 3800 is equals to 2400 plus 35x। इधर इधर अगर 38 में से 24 गया माइनस 2400 35x, तो यहाँ पे कितना आ गया गाइज, यहाँ आ गया 1400 डिवाइडेड बाय 35x। तो x की वैल्यू आसानी से निकल सकती है। 1400 को अगर हम 35 से डिवाइड करें तो ये कितना आएगा, 40। तो आपको क्वेश्चन इस टाइप से भी आ सकता है कि कोई भी एक चीज़ वो मिस कर दे, तो आपको डरना नहीं है कि कैसे होगा, लेकिन उस केस में आपको Combined Mean ऑलरेडी गिवन होगा। सो Combined Mean को पुट करना, जो जो सी चीज़ें गिवन होंगी वो लिखना, जो नहीं गिवन होगा वो ईजिली निकल आएगा। तो इस तरीके से गाइस आप इस क्वेश्चन को बहुत आसानी से सॉल्व कर सकते हो। और ये बस एक छोटा सा टॉपिक है Combined Mean का। अगर आप कोई भी इस टॉपिक में अटकते हो, कोई क्वेश्चन नहीं समझ आता, तो इंस्टाग्राम पर आईडी है tabita massey, आप मेरे साथ शेयर कर सकते हो। Thank you.